नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy के आज इस विशेष सत्र में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग पर्यावरण को सिलेक्ट किए हैं और इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के जो है परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को संकलित किया गया है, जिसे हाल फिलहाल में संपन्न होने वाली विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। यह लेक्चर विशेष रूप से अध्यापक पात्रता परीक्षा को ध्यान में रख करके बनाया गया है। फिलहाल इसमें तथ्यात्मक एवं अवधारणात्मक दोनों ही प्रकार के सवालों को संकलित किया गया है, जिससे अन्य सभी परीक्षाओं में आप लोगों के समझ में वृद्धि होगी। तो आइए हम लोग एक एक करके इन सवालों को देखने का प्रयास करते हैं। जैसा कि पहला सवाल है कि नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है, मतलब ये सब्जियां हैं जो जड़ से संबंधित है। पहला विकल्प चुकंदर, आलू, अदरक। अदरक प्रकंद है इसलिए ये नहीं होगा। दूसरे भी विकल्प में भी अदरक है, नहीं होगा। तीसरा विकल्प हल्दी, मूली और शकरकंद में भी हल्दी प्रकंद के अंतर्गत आता है इसलिए नहीं होगा। चौथा विकल्प गाजर, चुकंदर और मूली है, अर्थात चौथा विकल्प इसमें सही होगा। इसी तरीके से ऐसे सवाल कभी-कभार इसमें विकल्प चेंज करके भी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो आप लोगों को कम से कम जड़ों के अंतर्गत आने वाली इन सब्जियों को ध्यान में रखना होगा। तो अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। रेगिस्तानी ओक नाम एक पेड़ है जो पाया जाता है अबू धाबी, ऑस्ट्रेलिया, राजस्थान के रेगिस्तानों में, संयुक्त अरब अमीरात में। तो यह ऑस्ट्रेलिया के अंतर्गत पाया जाता है और इसकी मुख्य विशेषता है कि इसकी जड़ें काफ़ी गहरी होती हैं जो पानी की तलाश में काफ़ी नीचे पहुंच जाती हैं। यदि भूमिगत स्तर पर जल में कमी आती है तो ये पौधे जड़ों के माध्यम से अपनी जल की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए काफ़ी नीचे तक जाते हैं, जिससे इनके जल की आवश्यकता पूरी हो जाती है। तो यह विकल्प भी इसमें सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नेपेंथीज वह पौधा जो शिकार करता है के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है। जाहिर सी बात है कि यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में पाया जाता है। विकल्प एक सही है। इसी तरीके से ये घड़े जैसा इसलिए होता है ताकि इसमें विभिन्न प्रकार के जो है कीट पतंगे फंस जाते हैं, जिनका ये शिकार करके अपना भोजन बनाते हैं, तो ये भी सही है। यह कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है, ये भी सही है। और अगला है कि यह मनमोहक आवाज़ निकालता है। चूँकि ऐसा कोई विकल्प नहीं है जिसमें ए, बी, सी और डी तीनों ही विकल्प हो और चौथा इसमें वाक्य गलत भी है, तो इस तरीके से विकल्प संख्या चार यानी कि ए, बी, सी, डी इस सवाल का सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि उच्च ज्वर यानी कि तेज बुखार के साथ कंपकपी जिसका उपचार सिकोना के पेड़ की छाल, सिनकोना के पेड़ की छाल से किया जा सकता है। बेसिकली सिनकोना के पेड़ से कुनैन नामक दवा निकाली जाती है जिसका मलेरिया में प्रयोग किया जाता है। तो इसने बीच के एक स्टेप को गायब किया है, तो हम लोग सिनकोना के पेड़ की छाल का प्रयोग मलेरिया में कर सकते हैं, अर्थात इसमें वाक्य दो यानी कि विकल्प संख्या दो इसका सही उत्तर होगा।
हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि तमिल की अगला सवाल है कि तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं। तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं तो तमिलनाडु भारत के दक्षिणी छोर पर पूर्वी तट पर बसा हुआ है और केरल इसके जस्ट जो है पश्चिम में है। केरल इसके जस्ट पश्चिम में है। तो तमिलनाडु का निकटवर्ती जो राज्य होगा वो केरल होगा और कर्नाटक भी थोड़ा सा ऊपर है तो कर्नाटक होगा। और आंध्र प्रदेश पूर्व में जब आंध्र प्रदेश और इसका जो दूसरा भाग तेलंगाना है, जब इसका जो है वर्गीकरण नहीं हुआ था, इसका विभाजन नहीं हुआ था, तो ये राज्य भी आता था। तो इसलिए इस सवाल का सही उत्तर विकल्प डी यानी कि आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक होगा। तो हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य नहीं होना चाहिए। इसमें विकल्प की तरफ से हम बढ़ते हैं कि विशेषतः पर्यावरण के प्रति बच्चे की जिज्ञासा एवं सृजनात्मकता को बढ़ावा मिलना, यह होना चाहिए। और प्रश्न में पूछा गया है कि क्या नहीं होना चाहिए, तो हम गलत वाक्य की तरफ बढ़ेंगे। अवलोकन, वर्गीकरण, निष्कर्ष निकालने की प्रक्रिया के माध्यम से संज्ञानात्मक और गत्यात्मक कौशल प्राप्त करने के लिए खोजबीन से जुड़ी और हाथों से करने वाले कार्यों में बच्चों को संलग्न करना, ये भी होगा। इसी तरीके से प्राकृतिक और सांस्कृतिक व सामाजिक पर्यावरण के बीच संबंधों में पहचानने व समझने में बच्चों को प्रशिक्षित करना, यह भी होगा। बच्चों के समझ के द्वारा, पर्यावरणीय समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशल, ये नहीं होगा। अर्थात यही वाक्य गलत है और इस तरीके से यही वाक्य सही विकल्प के रूप में होगा, यानी कि वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरणीय अध्ययन कक्षाओं तीन से पाँच के लिए एक विषय क्षेत्र है जो संकलित करता है। तो यहाँ पर एक चीज़ ट्रिक के रूप में ध्यान देना है कि इसमें कक्षा तीन, चार और पाँच की बातें कही गई हैं, यानी कि तीन कक्षाओं की बात की गई है। तो इसमें एनसीएफ ने जो रिपोर्ट प्रस्तुत किया था, जो कि एनसीईआरटी के द्वारा समय समय पर जारी किया जाता है और हाल फिलहाल में सबसे बाद में 2005 ईस्वी में जारी किया गया है, उसमें तीन कक्षाएं हैं तो तीन विषयों को भी शामिल किया गया है। याद करने के लिए आसानी है, यानी कि पर्यावरणीय शिक्षा, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान या सामाजिक अध्ययन, तीन विषय हैं जिनके अध्ययन को इसमें शामिल किया गया है। वाक्य संख्या दो इसका, यानी कि विकल्प बी इसका सही उत्तर होगा। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सही है। पर्यावरण अध्ययन एक विषय है जो एक से पाँच तक की कक्षाओं में पढ़ाया जाता है। अभी हमने पूर्व के जो है क्वेश्चन में देखा कि ये तीन से पाँच के बीच में पढ़ाया जाता, तो ये वाक्य इसका गलत हो जाएगा। इसी तरीके से एक से दो की कक्षाओं में ये भी गलत हो जाएगा।
एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन कराया जाता है। यह वाक्य चूंकि पर्यावरण को एक विषय के रूप में शामिल नहीं करता है, अर्थात यह विकल्प यहाँ पर सही होगा। एक और दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित, एक और दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के रूप में ये पढ़ाया जाता है। अगला वाक्य तीन चार पाँच की कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन भाषा गणित नहीं, यहाँ पर पूर्व वाले क्वेश्चन में भी हम लोगों ने देखा था कि तीन चार और पाँच में यह जो है एक विषय के रूप में पढ़ाया जाता है। इसी तरीके से अगला वाक्य है एक दो की कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दे विज्ञान और सामाजिक विज्ञान नहीं, यह तीन चार और पाँच में पढ़ाया जाता है और यह गणित के रूप में, विज्ञान के रूप में और इसी तरीके से सामाजिक विज्ञान के रूप में इसका अध्ययन किया जाता है। तो वाक्य संख्या इसमें दो सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है। यह इंगित करता है कि पर्यावरण अध्ययन याद करके सीखा जाता है। हमेशा भी कोई इस तरीके की नकारात्मक गतिविधियाँ जैसे रटने की बात हो जाए, बच्चों को दंड देने की बात हो जाए, वर्तमान समय का जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली उसमें इस तरीके के नकारात्मक विशेषताओं को बाहर कर दिया गया है और एक सरज सहज ढंग से और सरल ढंग से खेल खेल में शिक्षा, इन सब बातों को इसमें शामिल किया जाता है। तो इसलिए हमें ऐसे वाक्यों को निकालना होगा। अगला वाक्य है पर्यावरण अध्ययन सूचनाओं के द्वारा सीखा जाता है, ये भी नहीं होगा। अगला होगा पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है और इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट आज की डेट में टीचिंग का डेवलप हुआ है वो हमेशा बाल केंद्रित है और बच्चों के स्तर को, बच्चों के लर्निंग लेवल को ध्यान में रखते हुए, उनके अधिगम स्तर को ध्यान में रखते हुए हम लोग इस तरीके के विषयों को रखते हैं और उसके माध्यम से उनको पढ़ाते हैं, उनका अध्यापन करते हैं। तो इससे उनमें सहज ढंग से किसी चीज़ को सीखने की क्षमता विकसित होती है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर बाल केंद्रित होने के कारण से वाक्य तीन इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उप प्रकरण है। यह प्रश्न एक अवधारणा को स्पष्ट करता है और काफ़ी कुछ चीज़ें अपने में समाहित किया हुआ है। तो यहाँ पर इसके व्याख्या को भी हम देख लेते हैं कि पर्यावरण अध्ययन के लिए पाठ्यक्रम को छः थीमों में बांटा गया है। छः थीम है और चार उप थीम है। चूँकि यहाँ प्रश्न पूछा गया है उप प्रकरण यानी कि उप थीम से संबंधित है और चार जो उप थीम दिए गए हैं उसमें आपसी संबंध है, काम और खेल है, जानवर है और पौधे हैं। तो इन चारों में से यहाँ पर जानवर दिया हुआ है, अर्थात विकल्प संख्या तीन इसका सही उत्तर होगा। अगर थीम पूछा गया होता तो हम चार उप थीम के बजाय छः प्रकार के थीम पर विचार करते। यहाँ पर पर्यावरण एवं मित्र, भोजन, आवास, पानी, यात्रा और कैसे बनाते हैं। अगर इन छह प्रकार के थीम को थोड़ा सा साइंटिफिक ढंग से अगर देखा जाए तो याद करने के लिए पर्यावरण पहले थीम परिवार और मित्र है। जहाँ पर परिवार होगा उसे भोजन की ज़रूरत होगी तो अगला भोजन होगा। व्यक्ति खाना खाएगा तो उसको सोने की ज़रूरत होगी तो आवास की ज़रूरत पड़ेगी। और जब व्यक्ति कहीं पर रहेगा तो स्नान करने के लिए उसे पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो अगला थीम पानी है। और इतना सब करने के बाद व्यक्ति जब एक स्थान पर रहते रहते ऊबने लगेगा तो उसे यात्रा करने की ज़रूरत होगी, और जब कहीं यात्रा जाएगा तो कुछ सीखेगा तो उसे बनाने की एक क्षमता विकसित होगी। इस तरीके से ये छह थीम को एक वाक्य में इस तरीके से देखा जा सकता है कि परिवार, यो मित्र, भोजन, आवास, पानी, यात्रा, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, इस प्रकार से हम थीम को याद कर सकते हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है? विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना, डेफिनेटली ये इसका सही उत्तर है। अगले वाक्य को भी हम देख लेते हैं, जिससे हमें कई बार इस तरीके से भी उत्तर को हल करना होता है कि इसमें क्या नहीं है, यानी कि जिस वाक्य का उत्तर नहीं होगा उसे हम रिजेक्ट करेंगे और जो बचेगा उसे हम सेलेक्ट करेंगे। तो पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित दूसरा वाक्य, पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना। यह सूचनाओं की बात कही गई है तो विषय को थोड़ा सा संकीर्ण कर दिया गया, नहीं होगा। पर्यावरण अध्ययन के छह प्रकरणों को रेखीय आयोजन, ये विशिष्ट तकनीकी है, केवल पाठ्य पुस्तकों पर जोर देना ये भी नहीं होगा। इस तरीके से इसका पहला जो वाक्य है यही इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। वृत्तांत है, कहानी है, ये दोनों ही सरल भाव हैं और बार बार ये चीज़ हम बता रहे हैं कि हम लोग सरल से कठिन की तरफ बढ़ेंगे और इस रूप में वृत्तांत और कहानियाँ सरल होती हैं, जबकि दोनों अन्य वाक्य कठिन हैं, अवधारणाओं पर बल देते हैं, इसलिए इसमें हम विकल्प दो यानी कि ए और बी वाक्य को सही मानेंगे। अगला सवाल है कि सीखने के कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? ये ज्ञात से अज्ञात है, ये इसका सही उत्तर है। हमें यह ध्यान में रखना होगा कि ज्ञात से अज्ञात की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो वह उपागम जो है, वह अप्रोच जो है, वो पद्धति है, वो आगमनात्मक पद्धति कहलाती है। और आगमन में हम किसी विशेष घटना से एक निष्कर्ष की तरफ बढ़ते हैं, जैसा कि विज्ञान में होता है कि सेब गिरने से गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत का खोज किया गया। सेब गिरना एक विशेष प्रकार की घटना थी और इन प्रकार की घटनाओं का अध्ययन कर करके एक निष्कर्ष पर पहुंचा गया कि पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपने केंद्र की तरफ आकर्षित करती है, उसी को ही गुरुत्वाकर्षण शक्ति कहा गया है। तो यहाँ पर ज्ञात से अज्ञात इसका सही उत्तर होगा। अगले में निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है? वार्षिक उपलब्धि परीक्षण, क्योंकि यह एक संकीर्ण यह एक जो है संकीर्ण और एक पक्षीय आकलन करता है, इसलिए यही इसका साधन नहीं होगा। और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 यानी कि एनसीएफ 2005 की रिपोर्ट के अनुसार इसको एक पक्षीय आकलन के रूप में शामिल किया गया है, जो कि साधन के रूप में नहीं है, अर्थात वाक्य चार इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना, ईबीएस पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में दिए गए आओ करके सीखें इसको देखना, संकेतकों का प्रयोग करना, गुणात्मक आकलन। निश्चित तौर पर ये तीनों वाक्य इसमें सही हैं, इनको करना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए? सही और गलत के रूप में उसका आकलन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से छात्र हतोत्साहित होता है। अर्थात हमें जो भी टीचिंग का जो मेथड है, टीचिंग के जो अप्रोचेज हैं, उसमें ऐसे पॉइंट्स और बिंदुओं को शामिल करना है जिससे बच्चों को सहज ढंग से पढ़ने में आसानी हो, उनके ऊपर किसी भी तरीके का नकारात्मक गतिविधि ना हो या कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ना हो। तो यहाँ पर सही या गलत में आंकेंगे तो हम बच्चों को हतोत्साहित करेंगे, इसलिए ऐसे ही वाक्य को यहाँ पर निकालेंगे जो कि सही उत्तर होगा। अगले सवाल पर हम लोग आते हैं कि निम्नलिखित सूची में विचार कीजिए कि कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बत्तख, मछली, इस सूची में से कौन एक दूसरे से भिन्न है? तो जाहिर सी बात है कि इसमें मछली, घड़ियाल और कछुआ पानी में रहते हैं और कौवा जो है वो हवा में रहता है, तो कौवा इसका सही उत्तर होगा क्योंकि यही इसका एक विशिष्ट स्थिति बनाता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन को आगे पीछे कर सकती है? तो इसका तो एक तथ्यात्मक उत्तर है जो विज्ञान से जुड़ा हुआ है, मैना इसका उत्तर होगा। यहाँ पर व्याख्या भी दे दिया गया है आप लोगों को, और इसमें एक और वाक्यांश जुड़ा हुआ है उल्लू, जो कि 360 डिग्री तक अपने गर्दन को घुमा सकता है। चूँकि ऐसे सवाल परीक्षा में पूछे जा रहे हैं तो उससे जुड़े हुए किसी भी क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य अवधारणाओं को भी देखना आवश्यक है, क्योंकि वहाँ से भी सवाल आपके सही हो सकते हैं या परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से क्या पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता। इसमें डीजल, मोम, ग्रीस, ये सारी चीज़ें लुब्रिकेंट्स या ऑयल से रिलेटेड हैं, जबकि कोयला जो है वो जीवाश्म के लंबे समय तक पृथ्वी में दबे रहने और विभिन्न प्रकार के रासायनिक और भौतिक गतिविधियों के परिणाम स्वरूप बनता है। तो यहाँ पर कोयला प्राप्त नहीं होता, बल्कि पेट्रोलियम से ये तीनों चीज़ें प्राप्त होती हैं। सही उत्तर इसका वाक्य चार होगा। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित राज्य समूहों में से किस एक समूह के समुद्र तट अरब सागर पर हैं। अरब सागर हिंद महासागर का भाग है और यह भारत के पश्चिम में, भारत के पश्चिम में है। और भारत के पश्चिमी तटों पर अगर राज्यों की सीरीज को देखा जाए तो कर्नाटक, केरल और गुजरात, ये तीनों ही राज्य, कर्नाटक बीच में है, केरल सबसे नीचे और गुजरात ऊपर है। तो इस तरीके से इसका सही उत्तर होगा। खैर, हम अगले अन्य विकल्पों पर भी देखते हैं कि आंध्र प्रदेश, जैसा कि मालूम है कि यह पूर्वी तट पर है, ये बंगाल की खाड़ी के तट पर है, तो ये विकल्प नहीं होगा।
इस तरीके से केरल, कर्नाटक, पश्चिमी बंगाल भी इसी तरीके से पूर्वी तट पर है और यह बंगाल की खाड़ी के आसपास है, तो ये भी नहीं होगा। आंध्र प्रदेश चौथे विकल्प में भी है, अर्थात इसका सही उत्तर यह है। यहाँ पर एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना होगा कि प्रत्येक वर्ष के परीक्षा में आए हुए सवालों का अगर मूल्यांकन किया जाए तो ये निष्कर्ष अवश्य निकलता है कि यहाँ पर एक मैपिंग से एक क्वेश्चन हर बार परीक्षा में पूछा जा रहा है, यानी कि हमें विभिन्न प्रकार के प्रदेशों की भौगोलिक स्थिति का अध्ययन करना होगा और अपने माइंड में एक इमेज बनाना होगा कि तुलनात्मक रूप से, सापेक्षिक रूप से, दिशाओं के आधार पर उन प्रदेशों की क्या भौगोलिक स्थिति है, क्योंकि इसके आधार पर हम परीक्षा में एक सवाल तो निश्चित रूप से ही सही कर लेंगे। तो हमें मैप को एक बार ध्यान में रखना आवश्यक है। जैसा कि अगला सवाल आप देखेंगे तो उसमें भी सीधा सवाल पूछा गया है कि हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है। ध्यान रहे कि झारखंड बिहार का पार्ट है जो कि बिहार के दक्षिण में है और यह उत्तर प्रदेश के पश्चिम में है, उत्तर प्रदेश के ये पूर्व में है। तो यहाँ पर पहला वाक्य गलत हो जाएगा। बंगाल के पूर्व में है तो ये भी वाक्य गलत होगा क्योंकि बंगाल के पूर्व में बंगाल की खाड़ी है। और तीसरा है उड़ीसा के उत्तर में, यहाँ पर यह उत्तर सही होगा क्योंकि उड़ीसा उसके दक्षिण में है तो उड़ीसा के उत्तर में झारखंड होगा, यानी कि विकल्प तीन इसका सही उत्तर होगा। तो इस तरीके से आप लोग मैप के संदर्भ में एक ज़रूर कॉन्सेप्ट डेवलप कीजिए जिससे परीक्षा में इस तरीके से आने वाले सवालों को हल करने में आप लोगों को मदद मिले। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नीचे दिए गए निम्न में से एक में रेत के पहाड़, जिन्हें रेत के टीले कहा जाता है, पाया जाता है। तो बेसिकली इस सवाल का उत्तर अबू धाबी होगा क्योंकि अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में है, वहाँ पर बहुत ही आ, रेत पाया जाता है। ये गल्फ खाड़ी है जहाँ पर कंकड़ीली पथरीली भूमि पाई जाती है, तो यहाँ पर अबू धाबी इसका सही उत्तर होगा। शेष अन्य बर्लिन है, थिम्पू है, तो ये सब बर्लिन आप जर्मनी में है, थिम्पू जो है भूटान में है। तो यहाँ पर भूमि उतनी ककड़ीली पथरीली या बलुई या रेतीली नहीं पाई जाती है। तो इस तरीके से इस सवाल का उत्तर अबू धाबी होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में उप विषयों के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है क्योंकि थीम को प्रस्तावित किया गया है क्योंकि पर्यावरण अध्ययन में पाठों को कम करने के लिए, बच्चे के परिवेशी बोध में वृद्धि के लिए, बच्चों के स्थानीय प्रवेश के मुद्दे से जुड़े हुए और अंतः संबंधित समझ के विकास के लिए। वाक्य संख्या तीन है क्योंकि यह पर्यावरण से संबंधित व्यापक पक्षों को, व्यापक आयामों को, कई आयामों को एक समी समेकित जो है विषयों को शामिल करता है, इसलिए इस सवाल का उत्तर तीन इसमें होगा।
अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरण अध्ययन के संबंध में सच नहीं है। पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकीकृत है, सही है। पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है, ये भी सही है। पर्यावरण अध्ययन बच्चों को अपने प्रवेश को खोजने का अवसर देता है, ये भी सही है। पर्यावरण अध्ययन वर्णनों और परिभाषाओं पर जोर देता है। यहाँ पर पुनः ये विषय को सीमित कर दिया, विषय को संकीर्ण बना दिया, क्योंकि परिभाषाओं के अध्ययन पर बल देता है, रटने पर बल देता है, इसलिए यही इसका नहीं होगा और नहीं ही प्रश्न में पूछा गया, अर्थात विकल्प इसका चार होगा। यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि प्रश्नों को पढ़ने के दौरान पूरे प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, नहीं है कि है, इसमें अंतर करना है और पुनः चारों विकल्प को पढ़ना है, क्योंकि कई बार ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिसमें हमें सर्वोत्तम देखना होता है। पहला वाक्य कुछ सही होता है, लेकिन उससे भी बेहतर एक विकल्प उपलब्ध होता है जिसे हमें खोजना होता है और वही उस सवाल का सही उत्तर होता है। तो हम अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से क्या एक पर्यावरण अध्ययन में ज्ञान की रचना में बहुत ही महत्वपूर्ण है। बच्चों की सक्रिय भागीदारी निश्चित तौर पर यह होना चाहिए। बच्चों के ज्ञान को शिक्षकों के ज्ञान से जोड़ना, ये थोड़ा सा नेगेटिव और नकारात्मक वाक्य है। फिलहाल हम चारों विकल्प को देखते हैं कि पर्यावरण अध्ययन को कक्षा की चार दीवारी से बाहर सीखना डेफिनेटली सीखना चाहिए। बच्चों के स्थानीय ज्ञान को विद्यालय ज्ञान से संबंधित करना, तो ये भी होना चाहिए, अर्थात वाक्य दो इसमें नहीं होगा और एक तीन चार यानी कि वाक्य एक इसमें विकल्प एक इसका जो है सही उत्तर है। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को जोड़ने की सबसे प्रभावशाली युक्ति है किससे कहानियाँ, जैसा कि एक पूर्व में भी क्वेश्चन इससे पूछा गया था किससे कहानियाँ होंगी। अन्य सारी चीज़ें बहुत ही तकनीकी हैं और प्राथमिक स्तर पर बच्चों के सीखने के लिए बहुत ही कठिन हो सकती हैं, इसलिए इस सवाल का सही उत्तर किससे और कहानियाँ होंगी, जो कि सहज और सरल ढंग से खेल खेल में बच्चों को शिक्षा देने के लिए आवश्यक है, अर्थात इसका सही उत्तर वाक्य एक होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। एक शिक्षक हमेशा क्रियाकलाप को करने के बाद प्रश्नों और चर्चाओं का संचालन करता है, क्योंकि बच्चों की प्रक्रिया कौशलों का आकलन, बच्चों को खोजने का अवसर देना, बच्चों को अपनी अभिव्यक्ति का अवसर देना, बच्चों में उनके सीखने की गति के आधार पर विभेद करना। यहाँ पर पुनः ये वाक्य एक सीमित और संकीर्ण वाक्य हो जाता है, क्योंकि गति के आधार पर अगर विभेद किया जाएगा तो ये बच्चों में एक गलत संदेश जाएगा, अर्थात ऐसा विकल्प जिसमें चार होगा वो नहीं हो सकता। तो यहाँ पर एक, दो और तीन, वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर है और चौथा वाक्य इसमें गलत होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में आकलन के संकेतक नहीं होना चाहिए। यहाँ पर पुनः अभी याद करने की बात हो रही थी, रटने की बात हो रही थी, यहाँ वाक्य पुनः तीन पूछा गया है जो कि याद करने पर बल देता है। तो निश्चित तौर पर आप ये मान के चलिए कि ऐसे वाक्य नेगेटिव होते हैं और यही इसका संकेतक नहीं होगा, अर्थात वाक्य तीन इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक के द्वारा बच्चों को स्वयं अपने का आकलन करने के लिए अवसर देना, स्व आकलन, यह जो है सीखने के समान ही एक आकलन होता है। सीखने के तरीके से ही जैसे कोई भी व्यक्ति कोई करके सीखता है, कोई पढ़ करके सीखता है, तो इसमें स्वयं को अपने को जो है आकलन करने का अगर अवसर देगा तो वो सीखने के समान ही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि स्केल रीडिंग में कौन सी तकनीक का प्रयोग होता है। ये डेफिनेटली अवलोकन है इसमें।
ये वाक्य तथ्यात्मक है, इसको समझने की ज़रूरत है। वाक्य संख्या दो इसमें सही है। अगले सवाल, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है? यहाँ पर बच्चों को पाठ्यपुस्तक की परिभाषाएं प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करना। और अगला है बच्चों को स्वयं हाथ से कार्य करने, खोजने के क्रियाकलाप से जोड़ना, परिवेशी मुद्दों पर जागरूकता, बच्चों की जिज्ञासा और सृजनात्मकता का पोषण करना। ये सारे ही वाक्य इसमें सही हैं। केवल इसमें चौथा वाक्य पाठ्य पुस्तक की परिभाषाएं प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करना यही नहीं है। इसके पूर्व में भी ऐसे सवाल पूछे गए हैं जिसमें याद करने की बात कही गई है, केवल परिभाषाओं पर बात कही गई। तो चूँकि ये एक संकीर्ण जो है सोच पैदा करता है, रटने पर बल देता है, तो यहाँ पर यह वाक्य इसका सही उत्तर होगा, अर्थात वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन में चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा से संकेतक संकेतकों का बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा होता है? अवलोकन और अभिलेखन, अभिव्यक्ति, विश्लेषण करना। निश्चित तौर पर अगर कोई भी चित्र व्यक्ति देखता है तो उसको अवलोकित करेगा। अवलोकन करने का मतलब देखना होता है, अभिव्यक्ति करेगा, उसके बारे में विचार व्यक्त करेगा, उसके बारे में विश्लेषण करेगा। प्रयोग करना ये कोई ज़रूरी नहीं कि उसमें शामिल हो, अर्थात एक दो तीन वाक्य संख्या दो इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि झूम खेती में अपनाई जाने वाली पद्धति के विषय में निम्नलिखित नीचे दिए गए वाक्यों पर विचार कीजिए। सबसे पहले तो इसके उत्तर को जानने के पहले हम ये समझ लेना जरूरी है कि झूम खेती होती क्या है, जिसे अंग्रेजी में शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है। शिफ्ट करने का तात्पर्य होता है कि कई बार आदमी अपने पढ़ाई करने के दौरान बोलता है ना कि रूम को शिफ्ट किया जाना है, कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। सेम उसी तरीके से ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन यानी कि झूम खेती भी संबंधित है, जिसके अंतर्गत ये बताया गया है कि वहाँ पर पूर्वोत्तर क्षेत्रों में, विशेष करके ये भी जानना जरूरी है कि पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इसकी खेती की जाती है, नागालैंड इत्यादि क्षेत्रों में, वहाँ पर जन जंगल और वन बहुत हैं, तो वनों को जला के साफ कर दिया जाता है, वहाँ पर खेती की जाती है और जब वो अनुपजाऊ हो जाता है तो उस भूमि को छोड़कर दूसरे स्थान पर लोग चले जाते हैं। तो इस तरीके से ये झूम खेती पूर्वोत्तर में जो की जाती है, इसी के नाम पर इसको इंग्लिश में शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है। अर्थात वाक्य संख्या एक इसमें सही है कि फसल प्राप्त करने के बाद जमीन को कुछ साल के लिए इसको छोड़ दिया जाता है। वाक्य संख्या एक इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि आमतौर पर यह माना जाता है कि रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को किस रंग से देखते हैं। निश्चित तौर पर अगर रात की स्थिति है, लाइट बुझा दिया जाए तो आदमी को चीज़ें काला या सफ़ेद दिखाई देंगी और लोगों की स्थिति पूर्व में और प्राचीन काल में चलने वाले ब्लैक एंड वाइट टीवी की स्थिति बन जाएगी। अर्थात वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर होगा। वाक्य संख्या चार काला और सफ़ेद बताता है।
केचुओं को किसानों का मित्र माना जाता है। कई बार सीधे ही सवाल पूछ लिया गया है अध्यापक पात्रता परीक्षा में कि निम्नलिखित में से किन किस जीव को जो है किसानों का मित्र कहा गया। हालांकि इसमें सवाल में ही दे दिया है कि केचुओं को किसानों का मित्र कहा जाता है। अब यह सवाल पूछा गया कि क्यों केचुए मृत पत्तियों पौधों को खाते हैं और इनके मल से जमीन उपजाऊ बनती है। केचुए खरपतवार खाते हैं, यह वाक्य गलत है, दो इसमें नहीं होगा। तो इस तरीके से केचुए खरपतवार खाते हैं, मुख्य फसलों की रक्षा करते हैं, ये नहीं होगा। अगला है केचुए ज़मीन में छेद बनाते हैं जिससे ज़मीन की पोली हो जाती है, ये भी वाक्य सही है। अगला है कि केचुओं द्वारा बनाए गए छेदों से ज़मीन को आसानी से हवा मिल पाती है। तो इस तरीके से एक, तीन और चार यानी कि वाक्य संख्या तीन इसमें सही उत्तर होगा। हालांकि वाक्य को इसमें उल्टा करके दिया गया है। ऐसे भी सवालों को ध्यान से और बहुत ही कंसंट्रेट होकर के सवालों को पढ़ने और उसके विकल्प को मिलाने का प्रयास आप लोगों को एग्जाम के दौरान करना है। बहुत ही कंसंट्रेशन की मांग करने वाली परीक्षा है, इसमें वाक्य तीन सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं और पर्यावरण एक ऐसा विषय है जिसमें कुछ सवाल इतिहास से भी पूछे जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं क्योंकि परीक्षा है, आप उसमें परीक्षक से ये नहीं पूछ सकते कि आपने ये सवाल क्यों रखा है, आपको उसे हल करने का हर संभव प्रयास करना होगा। ऐसी पृष्ठभूमि और भूमिका मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अगला सवाल आपको इतिहास से पूछा जाने वाला है। विज्ञान से भी उसके कुछ न कुछ विशेषताएं मिलती हैं कि आदिवासी हजारों साल पहले से कांसे की चीज़ें बनाते आए हैं। आज भी हमारे घरों में कांसे का उपयोग होता है। कांसे के विषय में निम्नलिखित में से सबसे सही कथन चुनिए। बेसिकली इस संदर्भ में मैं इतिहास में जाकर के आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि सबसे पहले मानव के द्वारा तांबे का प्रयोग किया गया, तांबे की खोज की गई, उसके बाद तांबे के बाद लोगों ने टिन का जो है प्रयोग किया और बाद में तीसरे स्थान नंबर पर तांबे और टिन को मिला दिया गया। यानी कि सबसे पहले तांबे की खोज हुई, फिर टिन की खोज हुई। लोगों ने क्या किया, जब दो धातु प्राप्त किया तो दोनों को मिला दिया और बन गया क्या, कांसा। यही इस सवाल का उत्तर यानी कि वाक्य संख्या चार होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि समुदाय एक महत्वपूर्ण शिक्षण एवं अधिगम संसाधन है क्योंकि यह वास्तविक स्थिति में सीखने का अवसर प्रदान करता है। कोई भी समुदाय में उपलब्ध समस्त ज्ञान को बिना आलोचना के स्वीकार कर सकता है। ये आलोचना और ये बड़ी चीज़ें इस स्तर पर नहीं होती हैं। सस्ता सुलभ है ये भी नहीं होगा और वाक्य संख्या एक ही इसका सही उत्तर होगा कि यह वास्तविक स्थिति को सीखने का अवसर प्रदान करता है समुदाय। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं बताऊंगा, एक व्यक्ति होता है, एक समूह होता है, एक समुदाय होता है, तीनों क्रमशः बढ़ते हुए क्रम में है। व्यक्ति एक इंडिविजुअल होता है जिसमें एक ही व्यक्ति शामिल होता है, दूसरा होता है समूह जिसको हम लोग आजकल फेसबुक व्हाट्सएप की दुनिया में ग्रुप के नाम से जानते हैं, और तीसरा होता है समुदाय जो कि एक बहुत बड़े लोगों के समूह को व्यक्त करता है जिसे कम्युनिटी कहा जाता है। तो यहाँ पर समुदाय एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जो कि व्यक्ति और समूह से बड़ा है और व्यक्ति समूह और समुदाय के क्रम को निर्धारित करता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि ईवीएस शिक्षण अधिगम में कक्षा में प्राप्त अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ने और उसे समृद्ध करने का तात्पर्य है कि पूर्ण विद्यालय दृष्टिकोण, पाठ्यचर्या से बाहर जाना, पाठ्य पुस्तकों से बाहर जाना, ये उसका उत्तर सही होगा, क्योंकि शिक्षण अधिगम को जब हम विद्यालय से बाहर देखेंगे तो निश्चित तौर पर उसे हम किताबों से ही नहीं बल्कि किताबों के बाहर, किताबों को ही यहाँ पर पाठ्य पुस्तक कहा गया है और यही इस सवाल का सही उत्तर होगा। अगला सवाल है, बहुत ही सोचने वाला सवाल है कि कक्षा तीन के छात्रों को रमा ने सिखाया कि पिता माता और उसके बच्चे एकल परिवार का गठन करते हैं, और यदि यहाँ पर एक जोड़ने वाला शब्द बताया गया है कि यदि दादा दादी और अन्य रिश्तेदार रहते हैं तो यह विस्तारित परिवार है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? निश्चित तौर पर जो रमा ने जो है बताया छात्रों को, रमा ने सिखाया, वो एक समावेशी दृष्टिकोण नहीं है, क्योंकि इसमें परिवार के अंतर्गत माता पिता और उनके बच्चों को ही शामिल किया गया है, अन्य लोगों को इसमें शामिल नहीं किया गया है। समावेश का मतलब लोगों को शामिल करना। तो अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी ईबीएस कक्षा में गतिविधियां हैं? श्यामपट्ट का उपयोग, फील्ड का भ्रमण, चित्र का पढ़ना, सारी चीज़ें आती हैं, अर्थात इसका जो है वाक्य संख्या चार उपयुक्त सभी इसमें सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है यदि यह समावेशी, विषयगत और एकीकृत हो। जाहिर सी बात है, पर्यावरण का जब हम अध्ययन कर रहे थे तो यह एकीकृत होता है, समावेशी, जैसा कि अभी ऊपर भी बताया गया कि सभी लोगों को शामिल करना विषय से संबंधित है, तो ये उपयुक्त सभी इस सवाल का सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि ईबीएस पाठ्यक्रमों में सपेरों पर एक अध्ययन है, अध्याय है, इसका उद्देश्य बच्चों को जागरूक करना और संवेदनशील बनाना है। मतलब जागरूक करना उसके बारे में और संवेदनशील बनाना कि सपेरे सांपों को नुकसान नहीं पहुंचाएं और उन्हें अपनी आजीविका से वंचित करने से पहले विकल्पों को प्रदान करने की आवश्यकता है। वाक्य संख्या एक सही इसका उत्तर होगा। इसी तरीके से अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में बोझ के बिना सीखना। डेफिनेटली ये उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में यशपाल समिति की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बोझ को कम करने की बात कही गई थी, बोझ के बगैर सीखना। तो इसका तात्पर्य यह है कि ऐसे पाठ्यक्रम को डिजाइन किया जाना चाहिए जो कि बच्चों के स्तर का होना चाहिए, उसका सिलेबस बहुत व्यापक नहीं होना चाहिए। अर्थात वाक्य संख्या एक अबोध, अबोध का मतलब बच्चों से है कि उसके भार को कम करने की ज़रूरत है, बोझ के बिना सीखना। यशपाल समिति उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी जिसका शीर्षक था शिक्षा, यानी कि शीर्षक शिक्षा के बिना बोझ था। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि ईबीएस कक्षा में समूह में सीखने का क्या उद्देश्य है। ईबीएस कक्षा में समूह में सीखने का क्या उद्देश्य है? सहयोग के मूल्यों को लागू करने और एक साथ काम करने के लिए प्रत्येक बच्चे को सक्रिय रूप से भाग लेने और सीखने में सक्षम बनाना। तो डेफिनेटली इस सवाल का ये सही उत्तर है। छात्रों को आसानी से प्रबंधित करना और वर्कलोड को कम करना, लड़के लड़कियों को अलग करके सीखना, ये सारी चीज़ें बहुत ही तकनीकी हैं और बहुत ही नेगेटिव हैं। तो ये वाक्य संख्या एक इसका सही उत्तर है, जो कि काफ़ी कुछ पक्षों को अपने आप में समाहित किया हुआ है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि बाला का पूरा रूप क्या है, यानी कि बिल्डिंग एज लर्निंग एड, यानी कि अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग। आप लोग वर्तमान समय में ये देखते होंगे कि जो भी कुछ कॉन्वेंट टाइप की स्कूल हैं, जो भी प्राथमिक स्तर के शिक्षक हैं, और चित्रों के माध्यम से बिल्डिंग पर चित्र बनाए जाते हैं, जिसके माध्यम से बच्चों को एक संदेश दिया जाता है। हाथ धुलने का संदेश दिया जा रहा है, सिगरेट का जो निशान बना करके उसे क्रॉस लगा दिया जाता है कि ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट हैं, बिल्डिंग पर जो चीज़ें बनाई जाती हैं जिसके माध्यम से बच्चों को कुछ देने का प्रयास किया जाता है, वो एक बाला शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है कि बिल्डिंग एज लर्निंग एड, यानी कि शिक्षण अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग का प्रयोग। वाक्य संख्या एक इसका सही उत्तर होगा। वैकल्पिक ढांचे का क्या अर्थ है? अगर हम विचारधाराओं के संदर्भ में देखें तो वैकल्पिक ढांचा क्या होता है? विकल्प वो होता है जो कि हम अपने साधन के रूप में किसी चीज़ को अपनाते हैं और वो अगर कहीं पर भी उसमें त्रुटि या विकृति उत्पन्न हो जाए तो हम कोई दूसरे विषय के रूप में दूसरे युक्ति के बारे में सोचते हैं। वैसे ही सेम विचारधारा के संदर्भ में है कि जिसे हम सार्वभौमिक रूप से या जिसे हम औपचारिक रूप से स्वीकार करते हैं उससे अलग एक कोई दृष्टिकोण हो, यानी कि वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर होगा। भारत में बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की क्या स्थिति है? पुनः एक मैप से क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है? अगर यहाँ पर बिहार को एक पॉइंट करके देखा जाए तो बिहार के बाद ऊपर और पश्चिम क्षेत्र में जम्मू कश्मीर है और इसी तरीके से गोवा दक्षिण में और पश्चिम में है। तो इस तरीके से यहाँ और यहाँ की स्थिति बनती है। तो अब स्वयं इसका उत्तर आएगा कि उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम, वाक्य संख्या एक इसका सही उत्तर बनेगा। तो अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि वाष्पीकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस स्थिति में सबसे धीमी होती है? वाष्पीकरण सबसे धीमी स्थिति में कम होती है। इसको आप व्यवहार में कपड़े सुखाने के रूप में देख सकते हैं। जैसे कि जब हम कपड़े को धुलते हैं और कपड़े को अगर दूरी तक दूरी तक फैलाते हैं और तब उसको धूप में रखते हैं तो वो कपड़ा जल्दी सूखता है, यानी कि उसमें वाष्पन की गति बढ़ जाती है। लेकिन यहाँ सवाल पूछा गया है कि वाष्पन की गति धीमी कब होती है? धीमी तब होगी जब उसके सतह का क्षेत्रफल कम होगा, यानी कि कपड़ा जो है तब कम सूखेगा जब उसको हम ज़्यादा दूरी तक ना फैला करके कम ही दूरी में रखेंगे तो सतह का क्षेत्रफल कम होगा तो उसकी गति धीमी होगी वाष्पन की। इसी तरीके से जब धूप अच्छी होती है तो टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो कपड़ा ज़्यादा जल्दी से सूखता है। इसी तरीके से जब तापमान कम होगा तो सूखने की गति धीमी होगी। अर्थात इस सवाल का सही उत्तर है कि सतह का क्षेत्रफल और तापमान दोनों में कमी होना चाहिए, तब उसकी गति धीमी होगी।
अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि स्थान, दूरी और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने के लिए क्षमता कहलाती है। ये चित्रण क्षमता कहलाती है। एक तथ्यात्मक क्वेश्चन है जिसको याद करने की ज़रूरत है, जिसको समझने की आप लोगों को ज़रूरत है। और टू द पॉइंट ये क्वेश्चन का आंसर, ग्राफिक दूरी और दिशाओं के सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता चित्रण कौशल से संबंधित है। अगला सवाल, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क एनसीएफ ने प्राथमिक शिक्षा स्तर पर एक एकीकृत पाठ्यचर्या के रूप में पढ़ाए जाने के लिए पर्यावरण अध्ययन की सिफारिश की थी। यद्यपि एनसीएफ के द्वारा, एनसीएफ के रूप में एनसीईआरटी के द्वारा कई प्रकार के रिपोर्ट दिए गए हैं, जो कि पहली रिपोर्ट उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में, पुनः दो हज़ार पाँच ईस्वी में और दो हज़ार और उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में दी गई थी। लेकिन जो पहली रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी, एनसीईआरटी ने अपनी एनसीएफ रिपोर्ट में वाक्य संख्या दो को इस रूप में बताया था कि पर्यावरण को एकीकृत पाठ्यक्रम के रूप में अपनाया जाना चाहिए। उन्नीस सौ पचहत्तर इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत में किस क्षेत्र में स्थानांतरित खेती करने का रिवाज है। जैसा कि अभी जो भी हम स्थानांतरित खेती यानी कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन यानी कि झूम खेती को बढ़ा रहे, बता रहे थे, तो उसमें उत्तर पूर्व भी बताए थे, तो इसका वाक्य का उत्तर भी स्वतः उत्तर पूर्व हो जाएगा, इसमें किसी भी तरीके की विश्लेषण की आवश्यकता नहीं है। और अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नदी बांधों से उत्पन्न जल विद्युत के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सत्य नहीं है। जल विद्युत से पर्यावरण प्रभाव पड़ते हैं, डेफिनेटली हो पड़ता ही है, क्योंकि इसके संदर्भ में कई प्रकार के नर्मदा बचाओ आंदोलन चलाया गया था जिसमें पर्यावरण प्रभाव पड़ रहे थे, वहाँ के लोगों की बस्तियों को उखाड़ दिया जा रहा था, तो जीवन रेखाओं को अलग तरीके से स्वदेशी लोगों को नदी की जीवन रेखाओं से अलग करते हैं, ये भी वाक्य सही है। हवा पानी को भी प्रदूषित करते हैं, वाक्य ये नहीं सही है कि बांध टिकाऊ विकास को बढ़ाते हैं। यद्यपि बांध के द्वारा जो भी जल विद्युत उत्पादित होता है उसे पर्यावरण प्रदूषण तो नहीं होता है, लेकिन ये टिकाऊ विकास के लिए प्रभावी नहीं होता है, क्योंकि ये पानी हवा को प्रदूषित करता है, लोगों के जीवन को प्रभावित करता है, पर्यावरणीय प्रभाव इसमें पड़ते हैं। तो इस तरीके से इस वाक्य का सही उत्तर वाक्य संख्या तीन होगा। और अगला सवाल हम लोग पढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प। यहाँ पर ऐसा लगता है कि जलवाष्प नहीं है, लेकिन जलवाष्प भी ग्रीन हाउस गैसों का काम करती है और टेम्परेचर को बढ़ा करके ग्लोबल, ग्लोबली जो है वो टेम्परेचर को बढ़ाती है और ग्लोबल वार्मिंग का काम करती है। इसके अंतर्गत एक और महत्वपूर्ण गैस है जो कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। हालांकि यहाँ पे नहीं दिया गया है सवाल में, लेकिन आप लोगों को ध्यान में रखना कि कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन और जलवाष्प, ये सभी गैसें जो हैं वो किसी न किसी रूप में ग्रीन हाउस गैसों के रूप में काम करती हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत में रेगिस्तान मानसून से प्रभावित क्यों नहीं होते हैं? और रेगिस्तान मानसून से इसलिए प्रभावित नहीं होते हैं, ठंडे रेगिस्तान मानसून से इसलिए प्रभावित नहीं होते हैं क्योंकि वो वृष्टि छाया क्षेत्र में होते हैं। वृष्टि छाया एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि अगर मानसून हवाएं किसी जो है पर्वत से टकराती हैं तो जिस भाग पे टकराती हैं वहाँ पे बारिश होती है, लेकिन उसके विपरीत भाग पे वर्षा नहीं होती, इसीलिए उसे वृष्टि छाया प्रदेश कहा जाता है। तो वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर होगा। ताजमहल के पीले होने का कारण अम्ल वर्षा है और अम्ल वर्षा के लिए सल्फर डाइऑक्साइड जिम्मेदार है। तो ये एक फैक्ट है। अगर भविष्य में जो है कभी भी पूछा जाता कि प्रदूषण के कारण से किसी बिल्डिंग का रंग खराब हो गया तो वहाँ पे भी सल्फर डाइऑक्साइड इसका उत्तर होगा। अगला सवाल जो कि इतिहास से संबंधित है, हालांकि पर्यावरण के सेक्शन में पूछा गया है, तो इसको हम देखेंगे कि गोलकोंडा किला किसने बनवाया था? तो वारंगल के काकतीय राजवंश के द्वारा इसे बनवाया गया था। ये हैदराबाद में स्थित है। वाक्य संख्या एक इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? अदिश और सदिश राशियां इस बात पे डिपेंड करती हैं कि जिन राशियों के साथ परिमाण के साथ साथ उसमें दिशा भी होता है वह सदिश राशियां होती हैं, जिसमें केवल परिमाण होता, मात्रा होता है, वह अदिश राशियां होती हैं। द्रव्यमान इस वाक्य का सही उत्तर होगा, यानी कि वाक्य संख्या तीन, क्योंकि इसमें दिशा नहीं होती है। इसी तरीके से अगले क्वेश्चन जो कि बहुत ही सरल क्वेश्चन है कि एक ऐसा वस्तु जिसमें से कोई प्रकाश किरण गुजर नहीं सकती, कोई भी प्रकाश किरण गुजर नहीं सकती, तो वो अपारदर्शी होगा और प्रकाश उसी से नहीं गुजर सकता क्योंकि उत्तल है, पारदर्शी है। तो इसमें से जाहिर सी बात है उत्तल में कुछ वो कोण बनाते हुए जाएगा, लेकिन फिर भी वो गुजर जाएगा। तो वाक्य संख्या तीन इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल हम देखते हैं कि सुषमा चाहती है कि उसके छात्रों को पेड़ों के संरक्षण के लिए संवेदनशील बनाया जाए। तो यहाँ पर लिखा है कि पोस्टर बनाना। अगला है कि बच्चों को एक पौधे को अपनाना और पोषित करने में मदद करना। निश्चित तौर पर यह बहुत ही क्रिएटिव है, कंस्ट्रक्टिव काम है, इनोवेटिव काम है और ये बच्चों को पौधे से जोड़ेगा और उनको संवेदनशील बनाएगा। वाक्य संख्या दो अपने आप में सही उत्तर है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित सभी कथन पर्यावरण अध्ययन में सामूहिक रूप से क्रियाकलापों में संलग्न शिक्षकों और विद्यार्थियों के पक्ष में तर्क प्रस्तुत करते हैं, केवल एक कथन को छोड़कर कि वह कथन कौन सा है। तो बच्चे में परस्पर सामंजस्य डेफिनेटली सही वाक्य है ये, और दूसरे बच्चों से बातचीत करना, वार्ता करना, ये भी होगा। समूह क्रियाकलापों की वजह से अंक उपलब्धि में अच्छा सुधार प्रदर्शित होता है। एवं प्रौढ़ों के समर्थन से बच्चों को अपनी क्षमता से अधिक ज्ञान के निर्माण में सहायता मिल सकती है। यही इस सवाल का उत्तर होगा जो कि इस तरीके के पर्यावरण शिक्षण से जुड़ा नहीं होता, जो कि प्रश्न में पूछा गया है उस वाक्य को छोड़ छोड़ करके। तो वाक्य संख्या चार इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि समूह कार्य से पर्यावरण अध्ययन कर रहे बच्चों की सामाजिक व्यक्तिगत विशेषताओं के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण सर्वाधिक उपयुक्त होगा।
ऐसे सवालों में मौखिक प्रश्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं कि सामाजिक वैयक्तिक चीज़ों से जुड़े हुए विषयों के बारे में मौखिक प्रश्न एक दूसरे से आमने सामने पूछा जाता है और यही इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि एक शिक्षक प्रत्येक बच्चे को अपने घर की रद्दी सामग्री से कुछ उपयोगी चीज़ों को बनाने के लिए कहता है। तो निश्चित तौर पर इसमें उत्तर स्वतः दिख रहा है, पुनश्चक्रण, पुनः प्रयोग और रूपांतरण को जो है इसमें समझ पैदा होगी। और श्रेष्ठ प्रदर्शनी इत्यादि वो सब चीज़ें बहुत ही आंशिक रूप से सही उत्तर है, क्योंकि विकल्प में एक ही उत्तर देना है तो बच्चों को पुनश्चक्रण, पुनः प्रयोग और रूपांतरण को समझने में मदद करेगी। अगला सवाल है कि निम्नलिखित प्रश्नों को पढ़िए। मैंने क्रियाकलाप की योजना कितनी अच्छी बनाई है, किसने बनाई, बनाता कौन है, शिक्षक बनाता है। अगला है कि मैंने योजना का अनुसरण कितना अच्छा किया, ये बच्चों के लिए है। तो मेरी शक्तियाँ क्या थी, मुझे सचमुच में कठिन क्या लगा। तो ये बच्चों और शिक्षकों दोनों के लिए स्व आकलन का अवसर प्रदान करता है, क्योंकि एक योजना बनाता है, दूसरा एक अवसर जो है उसको अनुसरण करता है। तो इसमें दोनों ही पक्षों को शामिल किया गया है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा बच्चों की दिन प्रतिदिन की भाषा होनी चाहिए। वाक्य संख्या तीन इसका सही उत्तर है, क्योंकि तकनीकी, औपचारिक, बहुत कठिन चीज़ें पुनः एक नेगेटिव और एक बहुत संकीर्ण दायरे को जो है इस विकल्प के रूप में रखा गया तो वो नहीं होगा। वाक्य संख्या तीन इसमें होगा। अगला सवाल है, एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों को विभिन्न पशुओं के चित्र देता है और उन पशुओं पर रंग भरने को कहता है। तो डेफिनेटली ये सृजनात्मकता का भी विकास होगा, अवलोकन का विकास होगा, क्योंकि व्यक्ति देखेगा बच्चा, वर्गीकरण कौशल यानी कि अलग अलग भागों में अलग अलग रंगों को उसमें डालेगा। डाटा संग्रहण इसका नहीं होगा, यानी कि एक दो तीन ए बी सी, हाँ ओके, तीस, वाक्य संख्या तीन इसका सही विकल्प होगा। अगला है कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में सर्वेक्षण का क्या उद्देश्य है। सर्वेक्षण का क्या उद्देश्य है? समुदाय के साथ अन्योन्य क्रिया का अवसर प्रदान करना, बच्चों के विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील बनाना, सूचना को प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त करने का अवसर देना, आकलन के अवसर के रूप में इसका प्रयोग हो। उपयुक्त में से कौन से आ, सही हैं वाक्य, कौन इसमें एक कूट के रूप में है कि कौन कौन से वाक्य सही है, तो इसमें चारों ही वाक्य सही है। निम्नलिखित में से कौन से राज्य जम्मू और कश्मीर के पड़ोसी राज्य हैं? पुनः इसका जो है एक आ, सवाल आ गया आपकी मैपिंग से। तो आप देख रहे हैं कि लगभग लगभग परीक्षाओं में जो है यहाँ पर मैपिंग मैपिंग से सवाल पूछे गए हैं और आप लोगों को ये ध्यान में रखना है कि मैप आपको डेफिनेटली तैयार करना है। तो जम्मू कश्मीर भारत के जो है सुदूर उत्तर में एकदम है, ये भौगोलिक रूप से अवस्थित राज्य है और यहाँ पर हिमाचल प्रदेश और पंजाब वाक्य संख्या दो इसका सही उत्तर होगा। पशुओं की त्वचा पर विविध पैटर्न, निश्चित तौर पर जो पैटर्न होते हैं, आप अगर आप इसका नज़दीक से अवलोकन करेंगे पशुओं की स्किन का, तो वहाँ पे बालों के कारण से इसके त्वचा पर बाल जो होते हैं उससे विविध प्रकार के पैटर्न यानी कि डिजाइन बनते हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। जो व्यक्ति जंगल में कम से कम पच्चीस वर्षों से रह रहे हैं उनका उस जंगल भूमि और उससे पैदा होने वाली वस्तुओं पर अधिकार है। निश्चित तौर पर जंगल अधिकार अधिनियम 2007 के द्वारा इसे दिया गया है और पूर्व में इसे समाप्त भी कर दिया गया था, लेकिन वहाँ पे जो वनवासी लोग हैं, जो आदिवासी लोग हैं, उनके अधिकार को पुनः जो है व्याख्यायित करने के लिए जंगल अधिकार अधिनियम 2007 पारित किया गया है और 25 वर्ष का दायरा लगाया गया है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोगों का समुच्चय, जैसे मियादी बुखार, टाइफाइड जो होता है, हैजा, ये सब जल से, गंदे जल से कारण से जो है उत्पन्न होते हैं, तो ये वाक्य इसका नहीं होगा, ये विकल्प इसका सही उत्तर नहीं होगा। अगला malaria, H I V AIDS, H I V होने के कारण से ये भी नहीं होगा क्योंकि ये असुरक्षित ढंग से कुछ एक्टिविटी के कारण से ये होता है। और अगले में भी एच I V AIDS है तो ये नहीं होगा। वाक्य संख्या चार यानी कि डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया। कई बार आपको कुछ विकल्पों को रिजेक्ट करके सही विकल्प पर पहुंचना होगा, क्योंकि इस तरीके से आप कुछ ऐसे सवालों में जो कि बहुत ही नज़दीकी मामले बनाते हैं वहाँ पर सवाल के उत्तर को सही कर पाएंगे। नीचे दिए गए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? आंवला, पालक, गुड़ निश्चित तौर पर इस इन सभी में पाया जाता है, लेकिन अगले में हम देख लेते हैं आंवला, पालक, आलू। आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है, नहीं है। आंवला, आलू, आलू इसमें भी है तो ये नहीं होगा। बंद गोभी और भिंडी ये भी नहीं होगा, अर्थात वाक्य संख्या एक इसमें होगा। तो कई बार आपको वाक्य को रिजेक्ट करके आपको सही वाक्य यानी कि सही विकल्प को चुनना होगा। अगले सवाल पर हम लोग आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस पौधे के कांटों के बीच, कैक्टस पौधे के कांटों के बीच फाख्ता नाम की जो है एक चिड़िया है जिसके द्वारा घोंसला बनाया जाता है। जीव विज्ञान से ये सवाल पूछा गया है, हालांकि ये पर्यावरण में है, लेकिन आपको ऐसे सवालों को भी ध्यान में रखना होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि किस पशु के विषय में नीचे दिए गए विवरण को पढ़िए और पहचानिए। यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं में उल्टे लटक कर सोता है और यह वृक्ष पर रहता है, उसकी पत्तियों को खाता है। ये जो है स्तनधारी जीव स्लाथ है और ये दक्षिण अमेरिका और मध्य अमेरिका की में पाया जाता है और ये स्लाथ होता है। भालू जैसा तो नहीं होता, भालू जैसा दिखता पर भालू इसमें नहीं होता है। अगला सवाल है कि नीचे देखिए जीवों समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है? बाघ, तेंदुआ, सांड, सांप, रेशम कीट, छिपकली, चील, गरुड़ और गिद्ध। ये सभी जो है हवा में चलने वाले, बहुत ऊंचाई पर चलने वाले, बहुत तेज़ी से चलने वाले पक्षी हैं, इसलिए इसी का जो विकल्प है वो आपका सही उत्तर है, चील, गरुड़ और गिद्ध। ये विकल्प आपका सही उत्तर है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। बेसिकली ये एक फसल को काटने के पश्चात खेत को कुछ दिन के लिए छोड़ दिया जाता है। इस तरीके की बात अभी हमने पूर्व में बताया कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन यानी कि झूम खेती, वाक्य संख्या दो इसका सही होगा। तो इस तरीके से आप लोगों के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि जो भी क्वेश्चन पढ़िए उसके कॉन्सेप्ट को, कॉन्सेप्ट का तात्पर्य अवधारणाओं से, अवधारणाओं से तात्पर्य है कि उसके आगे पीछे जो भी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, जो भी तथ्य जुड़े हुए हैं, उन सभी चीज़ों को आप ज़रूर पढ़िए। ऐसा करके ही आप सभी विषयों को देख पाएंगे, समझ पाएंगे। अगला सवाल है कि जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र बीन को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपने सिर को इधर उधर घुमाता है। क्यों? क्योंकि उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करता है। जाहिर सी बात है कि यही वाक्य इसका सही होगा। और आज के इस लेक्चर का अंतिम क्वेश्चन कि परिवार एक इकाई होता है जिसमें माता पिता और उसके दो बच्चे होते हैं। या देखिए परिवार के एक से परिवार से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आया था जिसमें माता पिता और बच्चे की बात कही गई थी और वहाँ पे क्यों वह वाक्य गलत हुआ था? क्योंकि वह समावेशी परिवार की बात नहीं कही गई थी। तो यहाँ पर भी वाक्य दूसरा देखने पर पता चलता है कि सही नहीं है, क्योंकि परिवार के कई प्रकार होते हैं तथा यहाँ परिवार के केवल एक ही वर्गीकरण को दिखाया गया है। परिवार के केवल एक ही प्रकार में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। वाक्य संख्या दो इसका सही होगा। तो निश्चित तौर पर पर्यावरण से संबंधित कुछ तथ्यात्मक, कुछ अवधारणात्मक और उससे मिले जुले हुए कुछ प्रश्नों पर हम लोगों ने यहाँ पर चर्चा किया। उम्मीद करते हैं कि यह परीक्षा में आप लोगों को व्यापक रूप से जो है मदद करने वाला है। इन सभी सवालों को पढ़ने के साथ साथ अपने दृष्टि को आप सभी विषयों की तरफ, सभी तथ्यों और पक्षों की तरफ घुमाते रहिए, एक बेहतर समझ विकसित कीजिए, धैर्य और अनुशासन के साथ आप अपनी परीक्षा में प्रश्नों को हल करने का प्रयास कीजिए। उम्मीद करते हैं कि इससे आपको परीक्षा में बहुत मदद मिलेगी। तो आज का ये लेक्चर यहीं तक, अगले और इसके दूसरे भाग को लेकर के हम जल्द आप लोगों से मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।